हेलो फ्रेंड्स, आज मैं आपको बताऊंगी कैसे आप दही में केवल दो चीज़ मिलाकर अपने चेहरे पे अगर लगाते हैं तो बरसों से जमा जो आपके चेहरे पे डार्कनेस है, कालापन है, दाग धब्बे हैं, पिगमेंटेशन है, वो बहुत ईजिली दूर हो जाएगा। आपकी स्किन को ये खूबसूरत करेगा, फेयर करेगा और ब्राइटन करेगा। सिंपल सी रेमेडी है, दिन में केवल केवल एक बार आप कभी भी इस्तेमाल कर सकते हैं। रोज़ बनाने का भी झंझट नहीं है। एक बार बनाकर आप इसको चार से पाँच दिन तक फ्रिज में स्टोर करके यूज़ कर सकते हैं। इस रेमेडी को तैयार करने के लिए दोस्तों आपको सबसे पहले खाली कटोरी में लेना है लगभग दो चम्मच दही। दही में दोस्तों एक फेयरनेस एजेंट होता है जो हमारे स्किन को नेचुरल तरीके से लाइटन करने का काम करता है। दूसरी चीज़ जो आपको यहाँ पे लेनी है वो है थोड़ी सी हल्दी। हल्दी वही इस्तेमाल करें जिसका इस्तेमाल आप खाना बनाने के लिए करते हैं। हल्दी में एंटी इन्फ्लामेटरी प्रॉपर्टीज़ होती है जो हमारे स्किन के जो इन्फ्लामेशन होता है उसको ये रोकती है। जो हमारे चेहरे पे दाग धब्बे हो जाते हैं, पिंपल एक्ने की प्रॉब्लम हो जाती है, झाइयाँ हो जाती हैं, इन सारी प्रॉब्लम को ये दूर करता है और हमारे स्किन को नेचुरल तरीके से हेल्दी और खूबसूरत बनाता है। तो इन दोनों को अच्छे से मिला लीजिए। अच्छी तरह से मिक्स होने के बाद दोस्तों लास्ट में जो चीज़ आपको यहाँ पे लेनी है, उससे पहले अगर वीडियो थोड़ी सी भी अच्छी लग रही हो तो प्लीज़ लाइक और कमेंट्स करके मुझे ज़रूर बताएं। साथ में चैनल को सब्सक्राइब और बेल आइकन को क्लिक करना बिल्कुल ना भूलें। आपका जो कमेंट्स है वो मेरे लिए बहुत इंपॉर्टेंट है। लास्ट में दोस्तों आपको यहाँ पे लेना है लेमन जूस यानी कि नींबू का रस। तो ध्यान रहे कि आपको एक लेमन नहीं लेना है, आधा नींबू का रस इसमें डालना है और इन तीनों को अच्छे से मिला लेना है। ध्यान रहे दोस्तों कि आपको इसको इस्तेमाल करने का सही तरीका जानना बहुत ज़रूरी है। सबसे पहले अपने चेहरे को धो लीजिए, उसके बाद अपने चेहरे पे एक अच्छे से इसको लेप लगा लीजिए। कम से कम आपको दो मिनट के लिए अपने चेहरे को इससे मसाज ज़रूर करना है। नींबू में दोस्तों हमारे स्किन को लाइटन करने के लिए बहुत अच्छी प्रॉपर्टीज़ होती है, हमारे स्किन को टोन भी करता है। तो दो मिनट के लिए अपने चेहरे को मसाज ज़रूर कीजिएगा, इसको भूलिएगा मत। उसके बाद आप सूखने के लिए छोड़ दीजिए। सूखने के बाद आप अपनी स्किन को धो लीजिए। आप देखेंगे एक बार में आपकी स्किन जो कितनी क्लियर, फ्रेश और लाइटन हो गई है।